तो भारत की काशी को हर हर महा दे बहुत ही शांदार इवेंट रहा मैं अपने मॉडल भाई और बेनों से बात कर रहा था कहा था कि यार हम कहीं सारे फैशन चोज करते हैं लेकिन ये वंस इन लाइफ टाइम मौका है हम सब के लिए मुंबई किसी फाइफ स्टार के बैंक्विट से अच्छा यहां आकर गंगा किनारे ये शोकेस प्रिजेंट करना जो विश्व प्रसिद मनीश मलोतरा साब ने इतनी मेनत से क्रियेट किया है सबसे बड़ी बात थो ये हा कि ये शोकेस करता है हमारे बुंकर समाज की कारी ngày को इनकी कला ऐसी है की पूरे भारत को उनकी कलाकारी पर गर्व है और रहे जीप है तब ऻौन प्रसिव करता है और जिस तरह की energy थी जिस तरह की vibration frequency I don't think this is a day or an evening that I will ever ever forget अच्छो क्या लगता है पिछले पर भागियता को एक बहुत एमियत भी है और क्या हमा सब को प्राइड की तरह एंजोई करते हैं? बिलकुल माम, Akashi as an example आप ले लो, दस साल पहले यह सब नहीं था जिस प्रयास से, Modi ji ने यहां पर बदलाव लेकर आएं, सुधार लेकर आएं people from not only all over India but all over the world would come to experience the divinity that is present in Kashi but with a lot of difficulties now we have world class facilities and for everybody to come here and experience Kashi for the splendor and grandness that it has and that it's almost representative of our nation and where we are as a nation a blend of past and present of the fact that we as a people are very very proud of our rich cultural heritage and our legacy and we don't forget our past we celebrate our past as we march on towards the future we thrive in the present and are very very confidently marching on towards the future with purpose and intent and I have to say that it has this entire day this visit has been an experience that I will never forget I mean it is the bunker community is constituted by both Hindu and India and Muslims and that's why it is so significantly representative of our great and secular nation. Khriti, आपसके वारे में क्या कहना चाहिए? मेरे मन में हमेशा से था कि मुझे कुछ हैंड वोवन पहनना है जो हमारे हेरिटेज, हमारे कुल्चुर को जयता है, दर्शाय. बहुत बड़ा मुका था, मेरी लाइफ का सबसे एहम पल था. विज्यान भवन में जाना अफकॉस, प्रेजडिन माम से वो पुरिस्कार मिलना, तो कुछ ऐसा होना चाहिए था जो हमारे भारत तो दिखाए और बनारसी सारी जो है वो हमारे विरासत, हमारे हेरिटेज के बहुत इंपॉर्टन पार्ट है, तो मनीश ने ही वो बनारसी सारी यह घंद सारी किया हुआ, बनारसी सारी और हमारे हेरिटिज को मारे Bunker कम्यूरी कह्मूर्टी कर जाता है, तो कितने दिन लगते हैं, कितने प्यार से खाली पैसे के लिए ने, दिल किया जाता है यह काम और सबसे खास बात होती है कि वो एक ही पीस होता है उस पीस के जैसा और कोई नहीं है मशीन से हम बहुत कुछ कर सकते हैं तो यह एक्चुल हमारी हेरिटेज है हमारा कल्चर है जो मुझे लगता है कि भारत के बाहर पूरी दुनिया में दिखना चाहिए आज इस मौकी का हिस्सा बन पाई इस इनेशियटिव का जो विकास भी विरासत भी विकास भी विरासत भी आई थिंक काशी बहुत ही अच्छा एक्जामपल है इस प्रयास के लिए क्योंकि काशी एक ऐसी सिटी है जो जिसमें इतना विकास हुआ है पिछले 10 सालों में श्र पिए वो रीडेवलप्मेंट हो चाहें कितने नए सारे धाम आये हैं कितने नए घाट्स आये हैं रेनोवेशन हुआ है और उसके साथ साथ जो जो फीलिंग आती है काशी में जो अंदर से जो फीलिंग आती है दिल काशी का वही है तो बाहर की जो बाडी है वो काफी पर वो रौनक थी, सब की आंखें चमक रही थी, बट आप इस पावर अफ अफ इनरजी था इस हेल विदिन इस अबसलुटली श्पिरिच्वली श्पेशल प्लेस्ट प्लेस्ट यह विवन इस शो मैं भारत के हर युवा को यह बताना चाहता हूं कि it is very important to take pride in the rich cultural heritage of our great nation. As I said, we celebrate our past and our roots, we thrive in the present and we march on towards the future with purpose and intent. Of course, यह जो महिना चल रहा है, it's a very significant month. तो मैं सारे युवाओं को अपील करना चाहूंगा के do not lose sight of your responsibility. आप इस भारत वर्ष का आज है और कल है तो बी, take cognizance of the responsibility that lies with you and certainly go out and vote. प्रीजी, आपका मैसेजी इंड़ोगा? मैं ही कहना चाहूंगी, of course, right to vote सबसे important है. जैसा कि गांदी जी ने कहा था, be the change that you would like to see in the world. So, change जो है वोटिंग से शुडू होता है. So, of course, do go out and exercise your right to vote. उसके साथ-साथ, I really, really am very proud कि भारत जिस तरह से दुनिया में बढ़ रहा है, आगे बढ़ रहा है. हर फील्ड में हम जिस तरह से दुनिया में काई जगा तक पहुच रहे हैं, लेकिन उसके साथ-साथ हमारा कल्चर, which we are really, really proud of, which I think is very, very unique. I think we are taking that with us. तो विकास भी विरासती है. अब हम बोलाते हैं उस मजिशन को. मैं काशी बहुत बार आया हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है काशी आना. मैं बीव से भी मिला हूँ पहले और कभी मैं यह नहीं सोचा था कि मैं यह पेक फैस्शन शो करूँगा. तो आज का दिन मेरे लिए बहुत से बाशन शोज की हैं. तो इस बीन मैनी यह वर्किंगा. तो तो जो एक तो तो जो बहुत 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 अच्छा लगता है. और मेरे लिए इस वान पोस्त बीटिफुल सिटीज और क्योंकि है एक फंकारी है बहुत बहुत सूरत है. जगा भी मुझे बहुत काम आपको मैसूत होता है. मैरे लिए अज का यह शो मे बहुत नर्वस था बाक स्टेज के सब अच्छा हो और यह सब ठीक हो. जैसे क्रिटी ने कहा है बहुत अलग सा शोता है कि मेरे शोज के अंदर बहुत सा ग्लैमर होता है या सिक्वेंस एंप्रोइडरी जो लगता है कभी-कभी हम उन एंप्रोइडर के पीछे चुपते हैं क्योंकि हम इतना काम करते हैं कि वो काम दिखे और स्ब्सक्राइब कर दो जादा था कि आधा था कर जो एल्यूम है और यहां के खनकार है जो बुनकर क्म्यूूनिटी है उनका काम देखे और तो असप्रोइडरी कि श्मान बेले बहुत बाद था बहुत उनीक था बहुत पेशल था बहुत पेशल था रन्वीर 2 श्ता बहुत एक साथ खड़े रहके हाथ में हाथ डालके अपनी कारीगरी को सेलिब्रेट करें लोग जैसे कि मैंने का आज की शाम बुनकर समाज के नाम अभी साथ और वी करते हैं तो अब लिए अब लुट बिल्कु जैसे है लोगल फो गलोबल अ मैं हमेशा ह करे के जिए मेरा काम है जिससे मैं बहुत बहुत प्यार करता हूं and I think for me it's very important that we take all our fabrics and our hand loom and our great karigas all over the world and their work should shine all over the world it's very very heartening to see them all on stage together being celebrated one of the best moments of my life I would say I will never forget this show thank you for everything sir thank you FOR EVERY BAJAR TAYAKwow I can trust all of the variety of things Remember! What was the one I was reading whatever I want May I wish you all I wish you all and I wish you all